Hello everyone, welcome back to my channel All Rounder. आज मैं आपके सामने बहुत ही प्यारी story लेकर आई हूँ। आशा है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। और इस story के माध्यम से मैं आपको रीडिंग प्रैक्टिस कराऊंगी और साथ ही मैं आपको word meaning बताऊंगी और साथ ही मैं आपको ट्रांसलेट करके बताऊंगी हिंदी में, जिससे कि आपको story अच्छे से समझ में आए और vocabulary आपकी इम्प्रूव हो। तो चलिए अब हम हमारे story को स्टार्ट करते हैं। इस story का नाम है The Shoemaker and the Elves. Shoemaker यानी कि चमार या फिर शूज़ बनाने वाला, एंड यानी और, Elves यानी कि कल्पित बौने यानी कि काल्पनिक बौने। The shoemaker and the Elves, मोची या फिर चमार या फिर shoemaker यानी कि शूज़ बनाने वाला और, और कल्पित बौने। Once there was a very poor shoemaker. Once एक बार, देर वहाँ, वॉज था, अ एक, वेरी यानी कि बहुत, पुअर यानी कि गरीब, shoemaker यानी कि शूज़ बनाने वाला या फिर जूते बनाने वाला, जूता निर्माता। Once there was a very poor shoemaker. एक बार एक बहुत गरीब जूता निर्माता था। He was a good honest man. He वह, वॉज था, अ एक, गुड यानी कि अच्छा, ऑनेस्ट यानी कि ईमानदार, मैन यानी आदमी। He was a good honest man. वह एक अच्छा ईमानदार आदमी था। He worked hard but he was poor. He यानी कि उसने या फिर वह, वर्कड यानी कि काम किया, हार्ड या फिर मेहनती भी होगा, हम्म, वर्कड यानी कि मेहनती, क्योंकि ये सेंटेंस के हिसाब से इसका meaning निकलेगा कि कठिन मेहनती। वर्कड हार्ड, वर्कड हार्ड यानी कि कठिन मेहनती। बट लेकिन, ही वह, वॉज था, पुअर यानी कि गरीब। He worked hard but he was poor. उसने कठिन मेहनत की है लेकिन वह गरीब था। One day he had only one piece of leather left with him. One day एक दिन, ही वह, हैड था, ओनली सिर्फ, वन एक, पीस टुकड़ा, ऑफ का, लेदर यानी कि चमड़ा, लेफ्ट यानी कि रह गया, विथ यानी के साथ, हिम यानी उसके पास। हाँ, One day he had only one piece of leather left with him.
एक दिन उसके पास चमड़े का केवल एक टुकड़ा बचा था। He felt very sad and tired. He वह फेल्ट महसूस कर रहा था, वेरी बहुत, सैड उदास, एंड और टायर्ड यानी कि थका हुआ। He felt very sad and tired. वह बहुत उदास और थका महसूस कर रहा था। He cut out the last piece of leather and said, I will stitch up the shoes tomorrow. He वह कट आउट यानी कि कट किया, लास्ट पीस यानी कि आखिरी टुकड़ा, ऑफ यानी का, लेदर यानी कि चमड़े का, एंड यानी और, सेड यानी कहा, I will, I will मैं, आई यानी मैं, विल यानी कि फ्यूचर टेंस का सेंटेंस ले विल आया है, इसका सेंस आएगा ग गा गी गे। स्टिच यानी कि सिलना, स्टिच अप यानी कि सिल दूंगा, शूज यानी कि जूता, टुमारो यानी कि कल। He cut out the last piece of leather and said, I will stitch up the shoes tomorrow. उसने चमड़े का आखिरी टुकड़ा काट दिया और कहा, मैं कल जूते सिल दूंगा। Then he went to bed. Then फिर ही वह वेंट गया, बेड यानी बिस्तर में। Then he went to bed, फिर वह बिस्तर पर चला गया। <clears throat> Sorry. When he got up in the morning, he got a big surprise. When जब ही वह गॉट अप उठ गया, इन में मॉर्निंग सुबह, when he got up in the morning सुबह जब वह उठा तो ही वह गॉट पाया अ एक बिग बड़ा सरप्राइज यानी कि आश्चर्य होना। He got a big surprise, उन्हें बड़ा आश्चर्य हुआ या फिर उसे बड़ा आश्चर्य हुआ। The pieces of leather were made into shoes. The pieces टुकड़े, ऑफ के लेदर चमड़े के टुकड़े, वेर थे, मेड बने हुए, इनटू यानी के रूप में, शूज यानी कि जूते के रूप में, इनटू शूज यानी कि जूते के रूप में। The pieces of leather were made into shoes.
चमड़ों के टुकड़ों से जूते बन गए थे। It was a lovely pair of shoes. It वह या फिर यह है, वॉज थे या फिर थी, अ यानी एक, लवली यानी कि प्यारे, पेयर यानी कि जोड़ी, ऑफ यानी के, शूज़ यानी के जूते। It was a lovely pair of shoes. यह जूतों की प्यारी जोड़ी थी। The shoes were made with very tiny stitches. The shoes जूते, वेर थे, मेड बने हुए, विथ साथ, वेरी यानी कि बहुत, टाइनी यानी कि छोटी सिलाई, हम्म, आ, मतलब कि छोटे छोटे सिलाइयाँ, स्टिचेस यानी कि सिलाई, टाइनी स्टिचेस यानी कि छोटी सिलाई, बहुत छोटी सिलाई। The shoes were made with very tiny stitches. जूते बहुत छोटे टाके से बनाए गए थे। The the shoemaker got a good price for the shoes. Shoemaker चमार या फिर जूते बनाने वाला, गॉट पाया, अ एक, गुड प्राइस यानी कि अच्छी आ, कमाई या फिर अच्छी रकम, फॉर यानी के, शूज़ यानी कि जूतों के, फॉर the shoes यानी कि जूतों के। The shoemaker got a good price for the shoemaker. मोची को जूतों की अच्छी कीमत मिली। So the next day he bought more leather. So इसलिए, सो इसलिए, नेक्स्ट डे अगले दिन ही वह बॉट खरीद लाया, मोर यानी कि ज़्यादा, लेदर यानी कि चमड़ा। So the next day he bought more leather. इसलिए अगले दिन उसने और चमड़ा खरीदा। He cut it out to make two pairs of shoes and went to bed. He उसने, कट काटा, इट वह या फिर उसे, टू मेक बनाया, टू पेयर्स दो जोड़ी, ऑफ के शूज़ यानी कि जूते, एंड यानी और, वेंट यानी गया, टू बेड यानी कि बिस्तर पर। He cut it out to make two pairs of shoes and went to bed. उसने उसे काट कर दो जोड़ी जूते बनाए और बिस्तर पर चला गया। When he got up in the morning, he saw two pairs of shoes. When जब ही वह गॉट अप उठा, इन में मॉर्निंग सुबह, ही वह सॉ देखा, टू दो, पेयर्स यानी कि जोड़ी, ऑफ यानी के, शूज यानी कि जूते। When he got up in the morning, he saw two pairs of shoes. जब वह सुबह उठा तो उसने दो जोड़ी जूते देखे। लवली शूज़ व्हाट क्या या फिर कितने लवली यानी कि प्यारे शूज़ यानी कि जूते। व्हाट लवली शूज़ कितने प्यारे जूते हैं। Said the shoe maker shoe shoe maker जूते बनाने वाला या फिर चमार सेड यानी कहा। Shoe said shoe said the shoe maker जूते बनाने वाले ने कहा। And not a single and not a single bad stitch in them and और नॉट नहीं अ एक सिंगल यानी कि एक भी बैड यानी कि बुरी या फिर ख़राब स्टिच यानी कि टाका या फिर सिलाई इन यानी में देम यानी उन उसमें And not a single bad stitch in them और उनमें एक भी ख़राब सिलाई नहीं है। तो यहीं पर मैं मेरी ये story को स्टॉप करती हूँ और आगे की story में अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। तो पूरा वीडियो देखने के लिए thank you, thanks for watching. Please मेरे चैनल को subscribe कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए। ओके।